नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज हमारे पास जो हैं, जो tv के हमारे stand आते हैं, जो हमारे एलसीडी के stand होते हैं, तो वो कितने प्रकार के आते हैं और किस तरीके से हम उन्हें यूज कर सकते हैं, तो सारा आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा और वीडियो में बने रहें। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा stand होता है वो होता है ये कि मिनी stand, ये छोटा stand जो होता है ये यूज होता है हमारा, जैसे सत्रह इंची का हमारा tv हो गया या हमारा कोई बाईस इंची का tv हो गया, ये उसके लिए यूज होता है छोटा stand. तो दिखा निकाल के दिखाता हूँ आपको किस तरीके से होता है ये। तो ये देखिए, तो ये stand को हमें कुछ इस तरीके से मिलता है देखने के लिए। ये देखिए, तो यहाँ पर हमें इसके कुछ ये स्क्रू मिल जाते हैं। तो जो छोटे वाले स्क्रू हैं वो हमारे tv में लग जाते हैं और जो बड़े वाले स्क्रू हैं ये हमारे इसके क्लैंप के साथ यहाँ लग जाते हैं। तो इसके अंदर हमें कुछ इस तरीके से क्लैंप देखने के लिए मिलती है। देखिए, अब ये वाली जो क्लैंप है हमारी, ये हमारी tv पे लग जाती है और ये वाली हमारी दीवार में लग जाती है। तो दीवार में लगने के बाद ये कैसे यूज होता है, जैसे हमारा ये tv है इस तरीके से, तो हम इस तरीके से जो है अपने tv को इस तरीके से ऐसे करके लगा देते हैं और ये हमारा tv जो है दीवार पे लग जाता है। तो ये कुछ इस तरीके से है। तो ये यूज होता है हमारा सत्रह इंची और हमारा बाईस इंची का जो tv होता है उसके अंदर ये यूज हो जाता है। लेकिन जब हमारे पास कोई ऐसा tv होता है, कॉमन tv होता है, जैसे कि उसके अंदर चौबीस इंची हो गया, बाईस इंची हो गया या हमारा कोई और अदर tv हो गया, तो वहाँ पर हम कभी-कभी इस वाले जो हमारा stand है इसका यूज कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, इसे हम एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, ये जो क्लैंप हो गई हमारी, ये क्लैंप मिलती है हमें, ये वाला हमें इसके अंदर stand मिलता है, तो ये तो हमारा दीवार में आ जाता है और दीवार में आने के बाद जो है ये इस तरीके से जो है इस वाले जो हमारे ये क्लैंप है ये हमारे tv के पीछे लग जाते हैं और ये इस तरीके से हम tv को यहाँ ऐसे करके फंसा सकते हैं। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से tv हमारा लग जाता है और ये हमें इसके साथ फिटिंग मिल जाती है यहाँ पर। ये देखिए, तो ये सारी फिटिंग मिलती है और इस तरीके से हम इसे आराम से लगा सकते हैं। तो देखिए, tv में ये क्लैंप होती है। अब मान के चलिए किसी tv के अंदर यहाँ सुराख है तो यहाँ लगा देंगे, किसी tv के अंदर यहाँ पर है तो यहाँ लगा देंगे, किसी tv के अंदर यहाँ पर है तो हम यहाँ लगा देंगे। तो इस तरीके से ये किसी भी tv के अंदर यूज हो सकते हैं। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं। फिर आ जाते हैं देखिए ये वाले stand पे। तो ये वाला जो stand है हमारा, जैसे कि बत्तीस इंची हो गया, चालीस इंची हो गया, उसके अंदर यूज होता है। तो इसके अंदर हमें दो मॉडल मिलते हैं, एक ये बड़ा साइज होता है जो पचास इंची तक में यूज हो जाता है और एक होता है हमारा जो ये वाला होता है। तो यहाँ पर देखा क्या जाता है stand के अंदर, देखिए अब देखिए किसी tv के अंदर यहाँ सुराख है, किसी के अंदर यहाँ है, किसी के यहाँ है। तो इसी हिसाब से ये देखा जाता है कि हमारा कौन सा stand उसके अंदर जो है फिटिंग पे बैठेगा। तो इसको भी हम निकालते हैं, तो ये हमें इसके साथ फिटिंग मिल जाती है। देखिए ये हमारी इसके साथ फिटिंग है।
और इसको निकाल देते हैं बाहर। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से हमारा stand मिलता है हमें। तो ये हमारा यूनिवर्सल होता है। देखिए अब यहाँ पर देखिए ये stand जो है हमारा ये यूनिवर्सल है। अब ये क्या, ये किस तरीके से लगेगा कि देखिए ये तो हो गया हमारा ये दीवार में लगने वाला, कि दीवार में हम इसके जो है सुराख लगा सकते हैं। और ये क्या होता है, जब हम इस तरीके से लगा देंगे तो ये हमारा tv के पीछे लग जाता है। इस तरीके से tv के पीछे जब हम यहाँ सुराख लगा देंगे तो ये stand जो है हमारा ये tv पे इस तरीके से आता है। ये देखिए इस तरीके से, और इस तरीके से जो है ये tv हमारा फिक्स हो जाता है इस तरीके से। तो इसको भी हम साइड कर देते हैं। फिर मैं आपको बड़ा stand दिखाता हूँ जो हमारा 40 इंची पचास पचास इंची जो हमारे tv वगैरह आते हैं उसके अंदर यूज होता है। ये देखिए ये हो गया हमारा फुल साइज। ये देखिए इसका साइज है ये वाला। तो इसके अंदर हमें इस तरीके से देखिए क्लैंप मिल जाती है देखने के लिए, और यहाँ पर हमें ये स्क्रू मिल जाते हैं। ये देखिए यहाँ हम स्क्रू लगा सकते हैं। चार स्क्रू के हमें यहाँ पर हार्डवेयर मिलता है, यानी कि दो स्क्रू यहाँ लगाने होते हैं, दो यहाँ, और बाकी हमारा जो है ये भी इसी तरीके से होगा। ये हमारा tv के पीछे लग जाएगा और इस तरीके से हम tv को जो है इस तरीके से यहाँ पर एडजस्ट कर सके और लगा सकते हैं। देखिए और इस तरीके से ये फिटिंग हो जाएगा। तो देखा दोस्तों आपने कि कितने ही आसान तरीके से हम tv की फिटिंग कर सकते हैं। और कभी मैं अगर किसी tv को फिटिंग करूंगा तो आपको वीडियो जरूर दिखाऊंगा। और दोस्तों मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।